और अब मैं राधेश्याम मिश्रा जी से आग्रह करूंगा निवेदन के साथ कि वो भास्कर के प्रकाश पुंज श्री रमेश चंद्र जी अग्रवाल को सादर स्टेज पर लेके आए। पचास वर्ष पूर्व बोया गया एक बीज इतना विशाल वटवृक्ष हो जाएगा, क्या कोई सोच सकता है कि ऐसा व्यक्तित्व जिसने कभी अपने एकमात्र पारिवारिक अखबार को दो चार हजार कॉपियों के लिए पंद्रह वर्ष की उम्र में पढ़ाई के साथ साथ में वे सब काम किए हों जो कि एक अखबार के बनने, कंपोज होने, खबरें ढूंढने, लिखने, ट्रेडल मशीन पर मौका लगे तो अखबार छापकर बंडल बांधने तक के सब काम किए हैं, वह आज भारतवर्ष के पचास रसूखदार व्यक्तियों में उन्नीसवें सोपान पर है। सहजता सरलता अपनी जगह है, लेकिन श्री Ramesh Chandra Agrawal की छठी इंद्रिय को परमेश्वर ने अत्यंत ही सक्रियता प्रदान की है। उनकी माताजी श्रीमती कस्तूरी देवी से उन्हें सहजता सरलता मिली और पिता द्वारका दास जी से मिली अद्वितीय व्यापारिक सूझबूझ, समय पर निर्णय लेने की अतेंद्रिय क्षमता और साथ ही साथियों की परख करने की अद्भुत क्षमता। स्व उत्साहित होने वाला व्यक्तित्व भास्कर समूह के चेयरमैन तिरसठ वर्षीय रमेश जी ने लक्ष्य रखा दैनिक भास्कर को सबसे तेज बढ़ता अखबार बनाने में। उनके ही शब्दों में, मैं समाज से प्राप्त करता हूं और समाज को ही फिर से बांट देता हूं, इसमें कोई एहसान नहीं करता और इनके लिए कोई सप्ताह निश्चित नहीं है। खुशी बांटने के लिए, जैसा कि हम देखते हैं जॉय ऑफ गिवन वीक, वरन ये हर पल हर दिन साल भर लगातार खुशियां बांटते चले आ रहे हैं। परिणामतः आज दैनिक भास्कर ने भाषा को रुकावट नहीं मानते हुए तेरह राज्य, चार भाषाएं और पैंसठ संस्करण, जिसमें दैनिक भास्कर, दिव्य भास्कर, दिव्य मराठी, डीएनए, आहा जिंदगी के साथ लगभग साढ़े तीन करोड़ से अधिक पाठकों की आम सुबह को निश्चित तौर पर खास बना दिया गया है। केवल प्रिंट मीडिया ही नहीं, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में भी भास्कर टीवी तथा माय एफएम के दर्शकों एवं श्रोताओं की संख्या अखबार के पाठकों की संख्या से कई गुना ज्यादा है। बस यही नहीं, मीडिया के अलावा श्री रमेश जी के कुशल नेतृत्व और मार्गदर्शन में अनेक औद्योगिक उपक्रम सफलतापूर्वक संचालित हो रहे हैं। आज भास्कर समूह देश के उन चुनिंदा उद्योग समूह में से एक है जिनका वार्षिक टर्नओवर पांच हजार करोड़ के आसपास है। बुंदेलखंड विश्वविद्यालय से डी लिट की मानित उपाधि के प्राप्त श्री अग्रवाल को अनेक पुर, अनेक पुरस्कारों व सम्मानों से नवाजा जा चुका है, जिनमें से कुछ एक उल्लेखनीय है, जैसे Dada Bhai Naoroji millennium award, Indian national citizen award 2001, UNCERT and young entrepreneurs round table award आदि।
विश्वव्यापी पानी की समस्या और इसके महत्व को दृष्टिगत रखते हुए पानी बचाओ आंदोलन एवं जल सत्याग्रह जैसे जन जागरूकता एवं जन जागरण अभियान चलाकर पूरे देश में पानी बचाने और इसे संरक्षित करने की पहल जैन मुनि स्वामी महाप्रज्ञ जी के माध्यम से मध्य प्रदेश, राजस्थान तथा गुजरात के आदिवासी बहुल गांवों में 500 अहिंसा प्रशिक्षण केंद्रों की स्थापना तथा संचालन में भागीदारी है। हम तहे दिल से आपका स्वागत करते हैं श्री रमेश जी अग्रवाल। So finally for the global audience, we all like to hear inspiring stories and uplifting things, especially in times of economic woes and downfall. And today, what a moment for all of us to have the man himself, R.C. Ramesh Agrawal Sahab ji, amongst us, who has made Dainik Bhaskar a fastest growing media house in India. Thank you very much, sir.
सबका बहुत बहुत सबको नमस्कार, सबका धन्यवाद।